हेलो स्टूडेंट्स तो आज हम लोग एक नए टॉपिक के साथ जो है लाड़ वेले जली ठीक है इस टॉपिक के विश्य में आज हम लोग चर्चा करेंगे और साथ ही साथ ठीक है कि पिछला थोड़ा सा लेते हुए तब वेले जली को प्रारब करें जैसे पिछले पहली क्लासों में हम लोगों ने लाड वारेट हैस्टिंग और उसके बाद लर्ड कार्नवालिस के बारे में पढ़ा था ठीक है कार्णवालिस के बाद कुछ समय के लिए जानसोर गवर्णर जनरल के पतपर आया था लेकिन वह आपके स्लेवस में नहीं है और वह इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है उसके बाद जो महात्पू के गवर्णर जनरल बनकर आता है वह लौड वेलेजली ठीक है वेलेजली जो की नीती पर नहीं चल रहे थे ठीक है लेकिन वेलेजली ऐसा गवर्णर जनरल था जो पूरी तरीके से कंपनी का हस्तक छेप हर जगए इस्तापित करना चाहता था और इसी लिए इसके समय पर एक नई चीज निकल कर सामने आती है जो थी सायक संधी ठीक है सायक संधियां ए आपके एकजाम में पक्का बनता है ठीक है तो लाड़ वेलेजली की आज हम लोग खास करके सायक संधी क्या थी ठीक है क्या उसके परिगाम हुए क्या लाब हुए क्या हानियां हुए यह सारी बातें जो है लाड़ वेलेजली की सायक संधी के विसे में हम लोग जानेंगे है तो चलिए प्रारम करते हैं कि अब है कि सबसे पहले बात करते हैं वही तो पहला गवर्णर जनरल 1770 से पचासी तक बनता है फिर इसके बाद है ठीक है और भारत में अग्रेजी राज को अधिक मजूद बनाने के लिए दो गवर्णर जनरल ने और भी काम किया ठीक है जैसे कि कारणवालिस मैंने बता चुका हूँ और जानसोर लेकिन उसके बाद 1798 में लाडवेले जली गवर्णर जनरल में बनकर भारत आया जिसने सबसे पहले भारत में अंग्रेजी सामराज को मजबूत बनान करता था लाडवेले जली के अनुसार यदि पहले के गवर्णर जनरल काम करते तो आज सारे भारत पर अंग्रेजों का कभजा होता इस प्रकार का वेले जली का कथन था वह भारत में अंग्रेजी राज को मजबूत करने के लिए उसने कई सारे कदम उठाए इसका कारकाल 1798 आनुदे से 800-25 तक था वेले जली भारत की बारत की गत्वीतियों में रुची जो है लेने लग जाता था वह हर बार कंपनी को उपर रखता था ठीक है निकिशि से भी कोई विबात हो राजा को उपर रखता था ना वहा की प्रजा को यो जनता को मैलकि सबसे उपर जो रहत समराज विस्तार के और भी तरीके अपनाए थे ठीक है अब जैसे समराज विस्तायक संदियां हो गई लेकिन उसके बाद जो नहीं मान रहा था तो उसके लिए उसने कठोर और युद्ध की नीतियां भी अपनाई तो इसके समय दो प्रसिद्ध युद्ध होते हैं पहला इसके समय पर किये गए तो लोग समय संथी को चर्चा करेंगे अब हम लोग बात करते हैं सहयक संदी थी के मोस्ट इंप्रटन टॉपिक है वेले चलिश संबंदित अब ये सहायक संदी क्या थी ठीक है सहायक संदी का मतलब आप समझ रहे होंगे इस नाम से पता चल लाँग कि दो सक्तियों के बीच एक संदी हो जाती सहायक संदी मतलब एक दूसरे की ऊहटा को ले करके ठीक है अब सिसमें क्या था कि इसमेह सहाय Tah करने वाले थे अंग्रेज ऑर किसी भी भारती करो अब यह हम दूसरे राज्य से तुम्हारी मदद करेंगे तो यह दून दोनों राज्यों के वीज एक प्रकार से फोट डालने का कार ही हो रहा था और कंपनी की सहनिक सकती को उस समय संधी अपनाने का प्रेयास करने लग गए और इन में से सबसे पहला प्रियास किया वह किया ठीक है और सबसे पहले पर से सायक संधी जो है और यह एक तरह से चाल थी ठीक है जिस को रिंग फेंस की नीटी भी कहते हैं यानि कि यपनाने rely करना यानि कि जैसे हम दच्छिब वारत की बात करें तो दच्छिब भारत में यह हैदराबाद राज था यह मैसूर राज था और इधर मराथा राज था ठीक है अब यह तीनों से उनको खत्रा था तो उसने क्या किया कि सबसे पहले इन दोनों को अपने तरब लेकिन फैंधरावास से मैसूर को आटायक करता है चतुरत चतुरत अंगल मैसूर होता है और इस मैसूर को भी आन्ठ में सायक संदी माननी पढ़किती और मैसूर इक तरह से परास्थ ॹोजाता तो फिर मैसूर जो है तुल्टा अंग्रेजों के कपजे में भी आ जाता है और उसके बाद मराथा तो यह चारों तरफ से क्या करने है और इधर बीच बीच में इनका बरिटिस सामराज है तो यह चारों तरफ से अपने आपको स्रीमा रेखा खीचे रहते हैं और किसी दूशरे अपने राज में आने से पहले अपनी डाल जोए किसी दूसरे राज को बना कर रखते हैं यह पूरी नीटी है रिंग फेंस की नीटी जो की वेले जली के समय कार कर रही थी भारती राज्यों के प्रति ठीक है तो इस प्रगार से काम किया अब यह सायक संदियों की में में बातें क्या होती थी इसमें क्या संदियों में प्रस्ताओं रखे जाते थे ठीक है अब हम लोग उनके विशह में चर्चा करते हैं तो तो इसमें जो सबसे पहला पॉस्त है वह सहायक संदि को स्युकार करने वाला राज कँंपनी के पास हो जाएंगे ठीक है पहला पॉंट यह हैं कि अब उसके अधिकार शेतर में कंपणी के अधिकार सेंगे राज किसी भी राज से युद्ध सांती मित्रता आदी सभी इन चीजों पर बात करती है तो फिर ये सारे अधिकार कंपनी के पास होंगे यानि कि एक तरह से वही जो विदेश नहीं थी मैंने बताई वही सारी बातें जो है ये दूसरे पॉइंट के अंतरगत तोर्या इस पर श्रूप में रखे करेगा और उनके किसी भी विक्ति को नौकरी नहीं देगा और साथ ही ये भी था कि किसी भी विदेशी विक्ति को वह अपने राज्य में नहीं रहने देगा यानि इससे उन्हों को क्या था कि फ्रांस से समस्या थी तो फ्रांस की सक्तियों को कमजोर करना था तो इन भारती राज्यों से क्या हुआ, फ्रांसीसी सक्तियों को इस प्रकार से वेले जली ने बाहर निकालने का प्रयास किया, ठीक है तो ये सायक संदी का तीसरा प्रमुक बिंदु था, अब next है, कि संदी को स्युकार करने वाली रियासत कंपनी की एक सेना रखेगा, ठीक है, यानि कि उस राज्ज में company के सेनह रहेगी और जिसका खर्च जो है वो राज्ज ही सेहन वहन करेगा ठीक है और उसी सेनह के बदले जो है क्या उता था कि उनकी रच्छा की जाएगी लेकिन इससे पहले भी अंग्रेजों की नीती इस प्रकार की थी लेकिन वो सेना जो है उन राज्यों में नहीं रखते थे अपने अपनी तरिटोरी में रखते थे अपने बिरिटिस वारत के शेतर में रखते थे और जब उनको राजियों को जरूरत होती थी तब उनको सेना देते थे और तब उसके बदले में पैसा लेते थे। लेकिन अब रखने की बात हो गई तो वो तो आल टाइम वहीं रहेंगे तो हर समय उनका खर्चा जो है लगेगा और वो सारा खर्चा जो है इस तरह से वेले जली ने भारती राज्यों से निकालने का कार किया और इसकी वजय से कंपनी की जो अर्थ व्यूस्ता है वो उसमें उसको अपने जिसका उसका जितना राज्य छेत्र है उसमें से कुछ छेत्र जो है कंपनी को देना पड़ेगा यानि कि जितना खर्चा आ रहा है उसी के अनुमान के आधार पर उतना छेत्र जो है अपने राज्य का कंपनी के साथ राज्य को देना पड़ेगा यानि वो एक और ब्राज के बाद्चीत के लिए कार करेगा बातों को सूचना देने का कार ये यह कहा गया लेकिन और यह भी कहा गया थैं कि अंत्रिक मामलों में कोई तक छेप नहीं करेंगा लेकिन ऐसा था नहीं यह अंग्रेज resident जो है राज्यों की अंत्रिक नीत में पूगलता हस्तक्षेप करता था पूगलता निंगरानी रखता था और जो नीती अंग्रेजों के खिलाफ हो सकती थी जिससे अंग्रेजों का फायदा या फायदा नहीं हो सकता था उस तरह की नीतियों में ये अंग्रेज कंपनी करती थी यानि कि इतना सब लेने के बाद कंपनी का कंपनी को क्या करना था कि वो केवल सुरच्छा की गारंटी लेगी ठीक है अब कहें कि सुरच्छा आप खुद सोच कर देखिए कि अब खुद कंपनी ने ही उसको एक तरह से हड़ लिया तो फिर अब क्या देहां दिया पर फालू होता है यानि कि दूसरे राज्जियों के खिलाफ इतना बहिए रका है कि वहापत में दुस्मन मान रहे हैं एक दूसरे को और अंगरेजयों को अपना मित्र मान रहे हैं ओर यह नहीं देख लेय चेंगम नहीं देख साहीत डालो राज करो और इसका फाइदा भी मिला अग्रेजों को, और इसी विजासे बाद में तबी महातिमा गांदी जी ने एक बार कहा था कि भारतियों ने भारतियों को गुलाब बनाया नहीं गया है, बलकि भारतिय। खुद गुलाम बने हैं उन्होंने क्थ अंग्रेजों को अपनी शासन स्था शुप दी है ठीक है और जब आप कभी बिचार करेंगे इस विशेपर तो आपको भी बहुतियों के दवर्ण ही अंग्रेजों को परिच्छे देते के तो तो सायद गुलामत नहीं आपते हुआ आपाते हैं पर निक्स है कमपण। और शासे North ये बीड़ी बिड़यों की तो इस्वी और जणरल और होने का मतलब यह था कि सरोध सब्था जो है अब किसे पास आ, ना-जणरल के पास आ तो इस प्रकार से लाड वैली जिली का जो ये सायक संदी थी वो एक प्रकार की अचूक सस्र सावित हुई और इसने जो है रियास्तों की पनपने की संभावनों को लगबग नहीं रहती थी कोई भी रियासत इससे निकल पाए इस प्रकार की संभावना जो है बिलकुल नहीं थी, अब राज जो है पूर्वलता, जो है वेले जली यह कहें कि अंग्रेजों के बिलकुल अंग्रेजों पर बिलकुल निरभर हो गए थे, अब सारी जो मानमानी है वो धीरे-धीरे अगरेजों की बढ़ने लगती है. और वहीं जब हम लार डलहोजी तक जाएंगे तो डलहोजी के समय तो सीधा हड़ाप नीती हो गई पूरे राजजी हड़ाप कर लिये गए ठीक है भी तो सायक संदी है मतलब कुछ आंतरिक अधिकार है ठीक है राजा है लेकिन उसके बाद तो डलहोजी के समय तो पूरा आधनी के इत्यासकार लाड़ वेले जली की सायक संदीयों को भी प्रमुक कारण जो है मनते हैं है तो यह थी साहक संदिया जो की प्रमुक बिंदु जो कि उसके अंतरगत रखे गये थे ठीक है तो यह सारे पॉइंट आप लोगों को पता होने चाहिए तभी आप लोग साय पाएंगे ठीक है नेक्स्ट हम लोग क्या करते हैं कि अब आज की क्लास यहीं पर रखते हैं इसके आगे अगली क्लास में हम लोग कौन कौन से राज ने किस प्रकार से संदियां की ठीक है और उसके फिर लाब और हनी क्या रहे वह सब हम लोग अगली क्लास में देखेंगे त झाल